अजमेर के अलवरगेट थाने में पहली महिला एसेचों की नुक्ती, थाना छेत की महिलां में काफी खुसी है, उन्होंने एसपी साहब का सुक्रियादा किया है कि छेत में महिला एसेचों की नुक्ती से नारी सक्ती बढ़ेगी, एसेचों की नुक्ती से नारी सक्ती बढ़े इसे जो बन किया है यह सबसे बड़ी बात एक महिला शक्ति के लिए है दूसरी बात गूजर जी है वो मेरे से 12 साल से परिचित है और मैं जानती हूँ शी बोल्ड और ब्यूटिफुल बोल्ड इसलिए कि वो हर चीज को टैकिल कर लेंगी हर विशे पे वो बात कर सकती है और ब्यूटिफुल इसलिए क्योंकि उनका हाट बहुत ब्यूटिफुल है दिल बहुत ब्यूटिफुल है एक पुलिस कर्मी के लिए यह बहुत बड़ी चीज है कि वो समस्याइज समझे और फिर काम करे दूसी बात मैं इस विशे में ये कहना चाती हूँ कि अलवर गेट थाना जो है वो बहुत ही डाइसी डेंजिरस है और उसमें एक महिला का आना ये दर्शाता है कि S.P. साब ने उनको ये एक मौका दिया है और आज मैं S.P. साब की भी बहुत शुक्र गुजारूं कि उन्होंने सुनीता गूजर जैसी लेडी को आलवर गेट थाने में नियुक्त किया है तैंक यू सो मच मिस्स रागनी चतरवेदी सोशिल वर्क बिल्कुल यादत साका की जो यादत साका में लगकर दो वर्क में ने पूं किया और वहाँ पर कारे से लिए अलग की थाने की कारे से लिए अलग है स्रीमान S.P. साब के आदिसान उसारा आज मैंने अलोगेट थाना जोइन किया है और बिल्कुल दोनों में दिन रात का परिवर्तन है चेंज है उस हिसाब से अब देखेंगे कारे परणाली को समझे ने दो चाली में लगेंगी उसके बाद कॉसिस करती हूं मेरा बैष्ट देने की ताकि यहां अलगेट सेतर में जितना भी में लोगों के लिए कुछ कर सकूं क्राइम की मामले में कानून वरस्ता को संभालने में उसकी पूरी में कॉसिस करूँगी और मैं चाहूँगी कि यहां सांती वरस्ता बिल्कुल कायम रहे और किसी को भी कोई परिशा नहीं नहीं हो थैंक्यू आज जमने यहां पे अलवगेट थाना मैं आके मैडम सुनीता गुजर जी का वेलकम किया है अच्छे से लीए कॉनना की और वो अपना कार्वेट इसी तरीके से बहुत अच्छे से करती से रहे बहुत तरक्य करें कमको लेकर और वो हमसे इसी प्रकाड जूड़ी रहें बस यही काम ना करतें हैं आपका नाम है पुनंपूनिय है उख अप